सभी दर्शकों का फिर से स्वागत है एक नए वीडियो में आपके अपने YouTube channel Ayurved station पे। दोस्तों मैं pukhrajsahu Patanjali Mega Store neemuch से। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको पतंजलि की चार ऐसी आयुर्वेदिक औषधियां बताने वाला हूं। उसमें दोस्तों एक जो औषधि है आपके शरीर में आने वाले सभी विटामिन की कमी को दूर करती है। दूसरी औषधि का अगर यूज करते हैं आप तो आपके चेहरे पर किसी प्रकार के दाग धब्बे या पिंपल की समस्या नहीं होगी। अगर तीसरी औषधि का आप सेवन करते हैं दोस्तों तो आपके शरीर में बल बढ़ेगा, वीर्य बढ़ेगा। और अंत में दोस्तों चौथी और आखिरी औषधि आपको जो मैं बताऊंगा, अगर आपको नाक बंद होने की समस्या है तो उसमें बहुत ही जबरदस्त फायदा मिलेगा। दोस्तों क्या इन औषधियों के नाम है, कैसे आपको यूज लेना है, पूरी जानकारी के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों सबसे पहली जो औषधि अपन देखने वाले हैं ये शरीर में सभी प्रकार के विटामिन की पूर्ति करती है। यानी अगर आपको किसी भी विटामिन की कमी है और विटामिन की कमी को आप दूर करना चाहते हैं तो पतंजलि की इस आयुर्वेदिक औषधि को आप उपयोग में ले सकते हैं। दोस्तों ये औषधि की एमआरपी आप देख सकते हैं मात्र चार सौ रुपये, जिसमें कि आपको इसकी तीस गोलियां मिलती है। दोस्तों अगर आप इसका सेवन करते हैं तो रोजाना मात्र आपको एक कैप्सूल ही लेना होता है। अगर आपने नियमित रूप से इसका एक कैप्सूल सेवन कर लिया तो आपके शरीर में किसी भी विटामिन की जो डिफिशियंसी है या कमी है वो बहुत ही आसानी से दूर हो जाती है। दोस्तों इसका नाम आप देखेंगे तो ये है पतंजलि का न्यूट्रेला डेली एक्टिव कैप्सूल, जिसे कि मल्टीविटामिन कैप्सूल भी बोला जाता है। तो पहले हमारी औषधि होगी डेली एक्टिव कैप्सूल। दोस्तों अगर आपके चेहरे पर किसी प्रकार के दाग धब्बे या पिंपल हो रहे हैं और अगर आप इसको नेचुरली दूर करना चाहते हैं तो आपके लिए पतंजलि का एक ऐसा आयुर्वेदिक पाउडर है जिसको जो कि आप देख सकते हैं मेहंदी, आंवला, हल्दी, मंजिष्ठा, जायफल, इस प्रकार की दोस्तों बहुत सी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से मिलाकर के बनाया गया है जो कि स्किन को क्लीन करने का काम करता है। अगर दोस्तों आप इसको उपयोग में लेते हैं तो इसमें से मात्र आपको एक चम्मच पाउडर लेना होता है, उसे गुलाब जल या फिर कच्चे दूध में घोल करके इसका पेस्ट बना लें, उसके बाद अपने चेहरे पे अप्लाई कर दें। इसकी एमआरपी अगर आप देखेंगे तो मात्र नब्बे रुपये, जिसमें कि आपको ये पचास ग्राम की मात्रा में मिलता है। दोस्तों मार्केट में मिलने वाले जो लेप आते हैं या किसी प्रकार के जो फेस के पैक आते हैं उनसे बहुत ही सस्ता और साथ ही बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का है। दोस्तों इसका नाम है पतंजलि का दिव्य कांतिलेप पाउडर। दोस्तों अगर आपके शरीर में बल की कमी है या फिर आप कमजोरी महसूस करते हैं, आपको लगातार थकान बनी रहती है, अगर उसके लिए आप दोस्तों पतंजलि का एक अच्छा टॉनिक चाहते हैं तो ये आपके सामने है, आप देख सकते हैं दो सौ ग्राम की क्वांटिटी में आपको मिलता है, जिसकी एमआरपी मात्र पाँच सौ रुपये। दोस्तों ये जो पाउडर आप देख रहे हैं ये सफ़ेद मूसली से बना हुआ है और साथ ही इसमें इतनी कई प्रकार की ऐसी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ मिलाई गई है जो कि शरीर की कमजोरी को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा कारगर है। दोस्तों ये है पतंजलि का मुसली पाक। अगर आप इसका सेवन करते हैं तो रोजाना एक चम्मच ये पाउडर गुनगुने दूध के साथ आपको लेना होता है रात को सोते समय, तो आपको बहुत ही अच्छा लाभ इससे मिलता है। दोस्तों अगर सर्दियों के मौसम में आपका नाक बंद रहता है या फिर आपको लगातार छींकें आती है तो दोस्तों उस बंद नाक को खोलने के लिए पतंजलि का एक आयुर्वेदिक जो ऑयल है आप यूज़ में ले सकते हैं। दोस्तों रोज़ाना तीन बूंद दोनों नाक में अगर अपना डालना शुरू कर देंगे तो अगर आपका नाक अगर जो बंद हो रहा है वो तुरंत ही खुलना शुरू हो जाएगा। दोस्तों अगर इस तेल की प्राइस की बात करें तो मात्र चालीस रुपये का है, जिसमें आपको ये बीस एम एल की क्वांटिटी में मिलता है। दोस्तों इसका नाम है पतंजलि का दिव्य अणु तेल, जो कि बंद नाक को खोलने में बहुत ही कारगर है। तो दोस्तों चारों औषधि आपके सामने है। अगर दोस्तों आपको किसी प्रकार की समस्या है और इनमें से अगर आपको किसी औषधि की आवश्यकता है तो जो वीडियो में नंबर दे रखा है उस पर कॉल करके या व्हाट्सअप करके अपने घर पे मंगवा सकते हैं या फिर अपने पास के स्टोर से भी परचेज कर सकते हैं। ओम।